Hello everyone, welcome to my channel wangxian cute love story. तो फ्रेंड्स चलिए अब हम अपनी स्टोरी age gap लव का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। और जो कोई मेरे चैनल पे न्यू है, अगर आपको स्टोरी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए अपनी स्टोरी शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि वांगजी और विंग के बीच एक हॉट सेशन चल रहा था, जिसमें वांगजी विंग को ओरल प्लेजर देता है, जो विंग को बहुत अच्छा लगता है। हालांकि विंग वांगजी से थोड़ा सा नाराज़ हो गया था, क्योंकि उसे लगा था कि वांगजी उसे माफ़ करेगा, लेकिन वांगजी ने ऐसा कुछ भी नहीं किया था। लेकिन विंग को अच्छे से प्लेजर देने के बाद वांगजी खड़ा होकर जैसे ही वॉशरूम जाने वाला होता है, विंग वांगजी का हाथ पकड़ लेता है और उसे बेड के ऊपर लिटा लेता है। वांगजी कहता है, विंग क्या कर रहे हो? विंग कहता है, क्यों, क्या मैं आपको प्लेजर नहीं दे सकता? वांगजी कहता है, बिल्कुल नहीं विंग, तुम्हें ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, तुम जानते हो ना। विंग कहता है, पर क्यों, मैं कर सकता हूँ। वांगजी कहता है, विंग। विंग कहता है, क्यों, मैं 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 भी। तभी वांगजी कुछ कहने वाला ही होता है कि विंग वांगजी के लिप्स को कैप्चर कर लेता है। दोनों एक दूसरे को बहुत ही हॉट और पैशनेट तरीके से किस करने लगते हैं। वांगजी को बहुत अच्छा लग रहा था। वांगजी की बॉडी भी अजीब तरीके से विंग के टच से पूरी तरीके से प्लेजर में डूब गई थी। विंग वांगजी की बॉडी पे अपने हाथ घुमाने लगता है। वो विंग वांगजी की शर्ट में अपने हाथ डाल देता है, लेकिन तभी वो रुक जाता है और वांगजी की तरफ देखता है। वांगजी विंग की तरफ देखता है और कहता है, विंग क्या हुआ? विंग कहता है, क्या आप शर्ट नहीं निकालेंगे? विंग कह वांगजी कहता है, हाँ। विंग कहता है, हाँ अपनी शर्ट निकालिए। वांगजी एक स्माइल करता है और विंग से कहता है, ठीक है, तुम ही क्यों नहीं निकाल देते? वांग विंग शाय करने लगता है। वो जल्दी से वांगजी के शर्ट के बटन ओपन करता है और उसे निकाल देता है। अब विंग की अपर बॉडी पूरी तरीके से नहीं फिर थी, जिसे देखकर विंग बस देखता रह जाता है। विंग विंग वांगजी के एप्स, उसकी वो वाइट स्किन देख के विंग तो बस पूरी तरह वांगजी में खो गया था। वांगजी विंग को देख रहा था। वो विंग से कहता है, क्या हुआ विंग, क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगा? विंग वांगजी की ऐसी बात सुनता है। विंग का पूरा फेस रेड हो गया था। वो वांगजी से कहता है, आप सच में बहुत हॉट हो। वांगजी कहता है, क्या? विंग कहता है, हाँ आप बहुत हॉट हो।
वांगजी स्माइल करता है। उसे तो बहुत ज़ोर से हंसना आ रहा था, लेकिन वो वांगजी के सामने हंस, विंग के सामने नहीं हंसता। तभी विंग वांगजी की तरफ झुकता है और उसकी नेक पे किस करने लगता है। वांगजी विंग की ऐसी हरकतों से पूरी तरह से शॉक्ड हो गया था, क्योंकि उसे लगा नहीं था कि विंग ये सब भी कर सकता है। वो विंग से की तरफ देख रहा था, लेकिन विंग विंग तो वांगजी को बहुत अच्छा फील कराने चाहता था, क्योंकि वो जानता था कि वांगजी वेनचाओ की बातों से बहुत हर्ट हो चुका है और शायद वांगजी कहीं ना कहीं डर भी गया था। उसे लग रहा था जैसे कोई आएगा और विंग को उससे छीन के ले जाएगा, इसलिए विंग वांगजी को ये एहसास कराना चाहता था कि विंग बस उसका है, कोई कभी भी वांगजी से विंग को नहीं छीन सकता। इसलिए उस वांग विंग ने वांगजी ने जो कुछ विंग के साथ किया था वो सेम वांगजी के साथ कर रहा था, ताकि वांगजी को अच्छा फील हो और वांगजी जो कुछ हुआ उसे सब भूल जाए। वांगजी के डर, दिल का वो डर खत्म हो जाए कि विंग को कोई आएगा और उससे छीन के ले जाएगा। धीरे धीरे वांगजी विंग के ट्राउजर नीचे आता है और ट्राउजर को निकालने लगता है। वांगजी तो पूरी तरीके से बेडशीट को टाइटली पकड़ लेता है। वो विंग को देख रहा था, विंग वांगजी को देखे जा रहा था और धीरे धीरे उसका ट्राउजर निकाल देता है। वांगजी फिर विंग से कहता है, विंग तुम्हें ये करने की ज़रूरत नहीं है। तभी विंग वांगजी के लिप्स पे हाथ रख देता है और कहता है, ओल्ड मैन आप चुप रहिए। विंग वांगजी कहता है क्या? विंग कहता है बस आप चुप रहिए और मुझे फील कीजिए। वांगजी पूरा शौक था विंग की बातों से। तभी विंग वांगजी की तरफ देखता है। वांगजी का लोअर पार्ट जो बहुत हार्ड हो चुका था, लेकिन विंग उसे देखता है और एकदम से डर जाता है। वांगजी कहता है विंग क्या हुआ? विंग कहता है ये, ये इतना बड़ा क्यों है? वांगजी स्माइल करता है और कहता है क्योंकि क्योंकि तभी विंग वांगजी के लिप्स पर हाथ रख देता है और कहता है कुछ मत कहिए। वांगजी स्माइल करने लगता है। तभी विंग उसे अपने हाथों में लेता है और मूव करने लगता है। धीरे धीरे विंग वांगजी पूरी तरीके से प्लेजर में डूब चुका था। तभी वांगजी को ऐसा फील होता है जैसे वो किसी गर्म चीज़ में है। तभी वो जैसे ही वो आइज़ खोलता है तो देखता है विंग वांगजी को अपने मुंह से प्लेजर दे रहा था, जिसे देख के एक पल के लिए तो विंग शॉक वांगजी शॉक्ड हो जाता है, लेकिन वो उसे इतना एंजॉय कर रहा था, उसे इतना अच्छा लग रहा था कि एक पल के लिए तो वो भूल ही गया था सब कुछ और वो बस उस मोमेंट को एंजॉय करने लगता है।
वांगजी विंग को थोड़ी प्रॉब्लम तो हो रही थी, लेकिन वो फिर भी वांगजी को अच्छा फील कराना चाहता था। थोड़ी देर बाद वांगजी को जैसे ही फील होता है कि वो रिलीज़ होने वाला है तो वो विंग को अपनी तरफ़ खींच लेता है। विंग वांगजी को शॉकिंगली देख रहा था। तभी वांगजी रिलीज़ हो जाता है और विंग गहरी गहरी साँसें लेने लगता है। उधर विंग भी बहुत गहरी गहरी साँसें ले रहा था। वांगजी विंग की तरफ़ देखता है और उसे अपनी तरफ़ खींच के उसे किस करने लगता है। वांगजी और विंग की हार्ट बीट बहुत फास्ट थी, लेकिन फिर भी वांगजी विंग को किस करना चाहता था, इसलिए वो उसे बहुत बुरी तरीके से किस करने लगता है। थोड़ी देर एक दूसरे को किस करने के बाद वांगजी खड़ा होता है और विंग को अपनी गोद में उठाता है और उसे वॉशरूम में ले जाता है। विंग कहता है कि क्या कर रहे हैं आप? वांगजी कहते हैं, विंग, हम दोनों को अच्छे से क्लीन होना होगा। हम्म वांगजी विंग शर्मा जाता है, लेकिन वो कुछ भी नहीं कहता। वांगजी और विंग अच्छे से शाल लेते हैं, अच्छे से कपड़े पहन के रेडी होके बाहर आते हैं। वांगजी विंग को अपने पास लिटाता है। तभी वांगजी विंग की तरफ़ देखता है। विंग बस वांगजी को ही देखे जा रहा था। वांगजी कहता है, क्या हुआ है विंग? विंग कहता है, क्या मैं आपसे एक बात पूछूँ? वांगजी कहता है हाँ पूछो, क्या हुआ है? विंग कहता है, आपने मुझे मार्क क्यों नहीं किया? वांगजी के विंग की तरफ़ देख रहा था, क्योंकि उससे समझ नहीं आया कि विंग ने क्या कहा अभी। वो कहता है, विंग। विंग कहता है हाँ आपने मुझे मार्क क्यों नहीं किया? वांगजी कहते हैं, विंग, मुझे लगा तुम अभी रेडी नहीं हो और तुम जानते हो ना उसका पेन कितना होता है और मैं तुम्हें पेन देना नहीं चाहता। तभी विंग कहते हैं, विंग कहता है अच्छा क्या आप मुझे कभी मार्क नहीं करेंगे? वांग वांग जी विंग की तरफ़ देखता है और उसे बिल्कुल अपने ऊपर ले लेता है और कहता है, बिल्कुल करूँगा विंग, किसने कहा कि मैं तुम्हें मार्क नहीं करूँगा? तुम मेरे ओमेगा हो और मैं तुम्हें ज़रूर मार्क करूँगा, पर अभी नहीं, क्योंकि तुम अभी वो पेन सहन नहीं कर सकते। तुम बहुत वीक हो विंग। विंग वांगजी की तरफ़ देखता है और कहता है, आपको क्यों लगता है कि मैं वीक हूँ? हर चीज़ के लिए मैं वीक हूँ। तुम ये नहीं कर सकते, तुम वो नहीं कर सकते, मैं वीक नहीं हूँ गग्गा। तभी वांगजी विंग की तरफ़ देखता है और एक स्माइल करके कहता है, ओ तो मेरा लिटिल बनी वीक नहीं स्ट्रांग है। विंग वांगजी की तरफ़ देखता है और उसकी चेस्ट पे धीरे से मारता है और कहता है, कौन लिटिल बनी? वांगजी कहता है, मेरा लिटिल बनी।
विंग स्माइल करते हैं और वांगजी की चेस्ट पे ही अपना सर रख लेता है। विंग पूरी तरीके से वांगजी के ऊपर था। तभी वांगजी विंग के बालों को सहलाते हुए कहता है, विंग थोड़ा सा वेट, उसके बाद जब तुम पूरी तरीके से ठीक हो जाओगे ना तो मैं तुम्हें माफ़ भी करूँगा और तुम जानते हो मैं पूरी तरीके से तुम्हें खाऊंगा भी जैसे मैं खाना चाहता हूँ। वांगजी विंग से ऐसी शेमलेस बात कर रहा था, बेचारा विंग, उसका तो पूरा चेहरा रेड हो गया था। वो विंग से कहता है शेमलेस ओल्ड मैन। वांगजी कहता है अच्छा शेमलेस ओल्ड मैन। विंग को बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि कहीं ना कहीं वांगजी अब वो सब कुछ भूल चुका था जो कुछ टाइम पहले उसके साथ हुआ था। विंग थोड़ा रिलैक्स था कि फाइनली वांगजी सब कुछ भूल गया है, लेकिन ऐसा नहीं था। वांगजी भूल तो गया था लेकिन उसके दिल का वो डर कहीं नहीं जा रहा था। वो विंग को अपने से एक मिनट भी अलग नहीं कर रहा था। तभी वांगजी विंग से कहता है, विंग, विंग कहता है हाँ, तुम्हारा बर्थडे कब आने वाला है? विंग वांगजी की तरफ देखता है और कहता है बर्थडे? वांगजी कहता है हाँ, डैड अंकल ने बोला कि तुम्हारा बर्थडे आने वाला है। विंग कहता है वन वीक बाद मेरा बर्थडे है। वांगजी कहता है अच्छा, तो मेरा लिटिल बनी और एक साल बड़ा हो जाएगा है ना, फिर मैं अपनी बनी को अच्छे से खा सकता हूँ। विंग कहता है क्या? वांगजी स्माइल करता है और कहता है कुछ नहीं, मैं तो बस अपनी बनी को परेशान कर रहा था। वांगजी विंग हंसने लगता है। तभी विंग कहता है क्या आपको खाना नहीं खाना, चलिए नीचे डिनर कर लेते हैं। वांगजी कहते हैं विंग मुझे भूख नहीं है, वैसे भी मैंने अभी जो खाया ना मेरा पेट उससे पूरी तरह भर चुका है। विंग जब वांगजी की ऐसी बात सुनता है उसका पूरा चेहरा रेड हो जाता है और वो विंग की नेक में, वांगजी की नेक में अपना फेस छुपा लेता है और कहता है सीमलेस, सच में ये ओल्ड मैन तो बहुत ज़्यादा सीमलेस है। लेकिन उसे विंग वांगजी की ऐसी बातें बहुत अच्छी लगती थी, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। वांगजी विंग के बालों में अपनी फिंगर घुमाने लगता है। विंग को बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन तभी वांगजी विंग की तरफ देखता है और कहता है विंग, विंग एकदम से चौंके कर, क्या क्या हुआ है? वांग वांगजी कहते हैं विंग तो, तो तुम यहाँ हो, अंकल को पता चला तो? विंग एक स्माइल करता है और पर वो वांगजी को थोड़ा टीज करना चाहता था। तभी वो बहुत ही सैड फेस बनाता है और कहता है ग, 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 अब क्या होगा, अब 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 क्या होगा, अगर अंकल को पता चल गया तो हमकी पनिशमेंट तो डबल हो जाएगी।
वांग जी कहता है, क्या मुझे और एक वीक तुमसे दूर रहना पड़ेगा? न, नहीं विंग, देखो मैं अब और तुमसे दूर नहीं रह सकता, तुम जानते हो ना ऑलरेडी मेरे लिए कितना मुश्किल हो रहा है। विंग कहता है, मैं मैं क्या कर सकता हूँ गगा, मैं क्या करूँ अब, अब क्या करूँ मैं? वांग जी कहते हैं, विंग तो, तो तुम अपने रूम में जाओ, क्या पता अंकल को अभी तक पता ना हो। तभी विंग कहता है, ऐसा नहीं हो सकता, अंकल को तो अब तक पता भी चल गया होगा कि मैं आपके पास हूँ, अब क्या होगा? वांग जी विंग को देख रहा था, वो विंग से कहता है, एक मिनट, क्या, क्या कहा तुमने? तु, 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 तुम तो जब ही आए थे ना, जब मैं आ गया था रूम में। तभी विंग एक स्माइल करता है। वांग जी कहते हैं, विंग क्या तुम मुझे परेशान कर रहे हो? विंग स्माइल करता है और जोर से हंसने लगता है। वांग जी कहता है, विंग क्या बात है, सच बताओ। तभी विंग वांग जी की तरफ आता है और वांग जी के फोरहेड पे किस करके कहता है, अंकल ने मुझे आपके पास भेजा था। वांग जी कहता है, क्या? विंग कहता है, हाँ अंकल ने कहा था कि मैं आपके पास जाऊं, आपको मेरी ज़रूरत है। वांग जी स्माइल करता है और विंग को टाइटली हग कर लेता है और अपने मन में कहता है, थैंक यू अंकल, मैं जानता हूँ आप मुझसे ज़्यादा मुझे जानते हैं कि मुझे कब क्या चाहिए। तभी वो वांग जी विंग को अच्छे से हग कर लेता है। थोड़ी देर में ही विंग को कब वांग जी के गले से लग के नींद आ जाती है उसे पता ही नहीं चलता। वांग जी जब विंग की तरफ देखता है तो वो देखता है कि विंग तो पूरी तरीके से सो चुका है। वांग जी विंग को और अच्छे से टाइटली हग करता है। फाइनली दोनों को नींद आ जाती है। अब हम मिडनाइट का सीन देखते हैं। वांग जी की नींद खुलती है लेकिन विंग उसके पास नहीं था। वांग जी विंग को इधर उधर देखता है लेकिन रूम में भी विंग, वांग जी को विंग नहीं दिखता, इसलिए विंग वॉशरूम वांग जी वॉशरूम में जाता है लेकिन विंग वॉशरूम में भी नहीं था। वांग जी थोड़ा पैनिक फील करता है, उसे फिर से बेंचाओ की बातें आने लगती हैं। उसे ऐसा लगा था जैसे विंग विंग को कोई उससे दूर ले गया। वांग जी जल्दी से नीचे आने लगता है लेकिन जैसे ही वो नीचे आता है तो उसे किचन में से कुछ साउंड आने लगता है। वांग जी जैसे ही किचन की तरफ देखता है तो वो देखता है कि विंग सेल्फ पे बैठ के कुछ खा रहा है। वांग जी विंग को ऐसे देख के उसको बहुत हंसना आ रहा था। वांग जी दूर से ही विंग को देख रहा था। विंग जो एक बाउल में नूडल्स रख के बस खाए जा रहा था, खाए जा रहा था, खाए जा रहा था। तभी धीरे धीरे वांग जी विंग के पास जाता है और विंग को देखने लगता है। वो विंग से कहता है, विंग तो तुम यहाँ क्या कर रहे हो? विंग कहता है, आ, आप यहाँ, आप ये आप कब आए? वांग जी कहता है, जब आया जब मेरा बनी बस खाए जा रहा था, खाए जा रहा था।
विंग एक स्माइल करके कहता है, क्योंकि मुझे बहुत तेज भूख लगी थी गगा। वांगजी कहता है अच्छा भूख लगी थी? हम्म तो क्या खा रहे हो? तभी वांगजी विंग कहता है, मैंने नूडल्स बनाए, क्या आप खाओगे? वांगजी विंग की तरफ देखता है और कहता है, हाँ मुझे खाना है। तो विंग कहता है ठीक है। विंग अब उसे खिलाने के लिए जैसे ही स्पून आगे करता है, वांगजी कहता है पर मुझे ऐसे नहीं खाना। विंग कहता है तो कैसे खाना है आपको? वांगजी कहता है मुझे ऐसे नहीं खाना। विंग कहता है तो फिर कैसे खाना है? तभी वांगजी विंग के मुंह, विंग के लिप्स पे अपने लिप्स जोड़ सक जोड़ लेता है और विंग को सडनली बहुत ही पैशनेट किस करने लगता है। विंग को तो कुछ समझ ही नहीं आया। एक पल में ही वांगजी विंग के नूडल्स वांगजी के मुंह में पहुंच चुके थे, जिससे विंग पूरा शॉक्ड हो गया था। वांगजी की टंग विंग के पूरे माउथ से उस नूडल का टेस्ट ले रही थी। विंग तो पूरी तरीके से शॉक था। वो बस बड़ी बड़ी आंखों से विंग के वांगजी के इस रिएक्शन को देख रहा था। विंग विंग का पूरा चेहरा बुरी तरीके से रेड हो चुका था। जब विंग अच्छे से उस नूडल्स का टेस्ट ले लेता है तो वो विंग को छोड़ देता है। विंग बस वांगजी को देखे जा रहा था। वांगजी कहता है क्या हुआ विंग? विंग कहता है ये, ये क्या था? वांगजी कहता है मैंने नूडल्स खाया विंग। विंग कहता है ऐसे को, को, कौन खाता है? वांगजी स्माइल करता है और विंग से कहता है मैं खाता हूँ। विंग कहता है क्या? वांगजी कहता है हाँ, क्योंकि मुझे विंग के ऐसे ही नूडल्स खाने थे, मुझे टेस्ट करना था। फिर विंग कहता है पर टेस्ट करना तो ये वाले करना था ना। ये वांगजी कहता है पर मुझे ये नहीं, वही चाहिए, और तुम फिर से खाओ, मैं फिर से खाऊंगा। विंग कहता है बिल्कुल नहीं, आप ऐसे भी खा सकते हैं ना। विंग वांगजी कहता है बिल्कुल नहीं, फिर मुझे वही वाले ज़्यादा टेस्टी लगते हैं पता है। वांग विंग बेचारा पूरा रेड हो चुका था। उस अपने मन में सोचता है कि ओल्ड मैन तो सच में बहुत ही फॉरवर्ड है, लेकिन वो कुछ भी नहीं कहता। वो अपने हाथ से स्पून में अच्छे से स्पून में ले वो लेता है नूडल और वांगजी को खिलाने लगता है और कहता है चुपचाप से यही खाइए, समझे आप। दोनों अच्छे से नूडल खाते हैं, पानी पीते हैं। फिर वांगजी विंग को लेके रूम में आता है और दोनों अच्छे से सो जाते हैं। अब हम मॉर्निंग का सीन देखते हैं। मॉर्निंग में वांगजी विंग से पहले उठ जाता है। वो विंग वांगजी की बिल्कुल ऊपर सो रहा था। वांगजी विंग को देखता है, उसके फोरहेड पे एक छोटा सा किस करता है और उसे धीरे से अपने से दूर करता है। वो अपनी जगह वांगजी के हाथों में पिल्लो रख देता है ताकि विंग की नींद ना टूटे। वो उठता है, वॉशरूम में जाता है, अच्छे से फ्रेशन अप होता है और अपना मॉर्निंग रूटीन जो होता है पूरा कंप्लीट करता है।
कंप्लीट करके शावर लेके बाहर आता है। विंग अभी भी सो रहा था। वांगजी विंग के पास आके बैठ जाता है और उसे देखने लगता है। वो विंग के पूरे चेहरे पे अपने धीरे धीरे फिंगर से पूरे चेहरे पे अपनी फिंगर घुमाने लगता है, जिससे विंग को थोड़ा फील होता है। विंग धीरे धीरे अपनी आईज खोलता है तो सामने वांगजी को देखता है। उसके चेहरे पे एक अच्छी सी स्माइल आ जाती है और कहता है गुड मॉर्निंग। वांगजी विंग को देखता है और उसे गुड मॉर्निंग कहता है। विंग कहता है, आप कब उठ जाग गए? वांगजी कहता है, विंग, मैं तो बहुत टाइम का उठ गया। विंग एक स्माइल करता है। तभी वांगजी विंग की उस स्माइल को देख के इतना अलग फील करता है। वो जल्दी से विंग को अपने पास खींचता है और विंग के लिप्स कैप्चर कर लेता है। विंग वांगजी को देख रहा था, लेकिन फिर वांगजी, विंग भी वांगजी को किस बैक करने लगता है। दोनों थोड़ी देर तक एक दूसरे को किस करते हैं, फिर वांगजी विंग को छोड़ देता है और कहता है, जाओ अच्छे से फ्रेशन अप और रेडी हो जाओ, फिर हम ब्रेकफास्ट के लिए नीचे चलेंगे। तभी विंग कहता है, गंगा आपको मॉर्निंग में ही मुझे किस करना अच्छा लगता है, आप मुझे ब्रश भी नहीं करने देते। वांगजी कहता है, फिर मुझे ज़रूरत नहीं है कि मेरा विंग ब्रश करे। विंग कहता है, क्या? वांगजी कहता है, हाँ अब तुम जाओ, जल्दी से फ्रेशन अप हो जाओ। विंग जल्दी से उठता है, वॉशरूम में जाता है, फ्रेशन अप होके रेडी होके बाहर आता है। वांगजी विंग को देखता है, उसके फोरहेड पे किस करता है और उसका हाथ पकड़ के उसे ब्रेकफास्ट के लिए नीचे लेके आने लगता है। जैसे ही दोनों नीचे आते हैं तो सी, सी, सीचैन और अंकल और वेंचिंग दोनों को देखती हैं। अंकल थोड़ा रिलैक्स फील करते हैं क्योंकि उन्हें अब थोड़ा अच्छा लग रहा था कि कम से कम वांगजी विंग की वजह से थोड़ा रिलैक्स है। अंकल अपने मन में कहते हैं, अच्छा है वही विंग आज है, वांगजी के पास था, नहीं मुझे नहीं पता वांगजी उस वेंचाओ का क्या कर सकता था, क्योंकि हर कोई जानता था अगर वांगजी को एक बार किसी के लिए गुस्सा है तो वो पता नहीं उस पर्सन के साथ क्या कर सकता है। इसलिए अंकल थोड़ा रिलैक्स फील करते हैं। अंकल वांगजी और विंग को देखते हैं। विंग और वांगजी अंकल के सामने आते हैं, सबको ग्रीट करते हैं। अंकल विंग की तरफ देखते हैं और वांगजी से कहते हैं, वांगजी तुम दोनों चलो बैठो, ब्रेकफास्ट कर लो। लेकिन विंग बेंचिंग के पास जाता है और कहता है, सॉरी सीजे, मुझे पता है आज मैं ले, लेट हो गया आपको अकेले। बेंचिंग कहती है, विंग किसने कहा, कोई बात नहीं है ना, वैसे भी बहुत सारी मेड है जो हेल्प कर सकती हैं, तुम तुम्हें ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, समझे तुम। विंग स्माइल करता है, वो भी वांग जी के पास जाके बैठ जाता है। सभी लोग अच्छे से मिलके ब्रेकफास्ट करते हैं। तभी अंकल कहते हैं, वांग जी मैं चाहता हूँ कि आज तुम यहीं रेस्ट करो, क्योंकि अंकल को थोड़ा डर था कि कहीं ऑफिस में जाके वांग जी को फिर से वही याद आ गया तो पता नहीं वांग जी क्या करेगा। तभी वांग जी कहता है, पर क्यों ब्रदर, क्यों अंकल? तभी उसके अंकल कहते हैं, मैं चाहता हूँ तुम रेस्ट करो, वैसे भी आज कुछ ज़्यादा काम नहीं है, एक दो मीटिंग है, मैं और सिचैन देख लेंगे। सिचैन भी अंकल की तरफ देखते हैं और वांग जी से कहते हैं, हाँ वांग जी, क्यों ना तुम और आज विंग दोनों अच्छे से टाइम स्पेंड करो। विंग वांग जी की तरफ देखता है, वांग जी विंग की तरफ। तभी वांग जी अंकल की तरफ देखता है क्योंकि उसे पता था कि अंकल की पनिशमेंट तो अभी भी है। तभी अंकल विंग की तरफ देखते हैं और विंग से कहते हैं, विंग बेटा तुम अपना वो पूरा सामान उस रूम से ले जाके वांग जी के रूम में शिफ्ट कर लो, तुम आज से वहीं रहोगे। वांग जी कहते हैं, क्या? अंकल कहते हैं, क्यों तुम नहीं चाहते कि विंग तुम्हारे साथ रहे? वांग जी जल्दी से कहता है, हाँ मैं बिल्कुल चाहता हूँ कि विंग मेरे साथ रहे। तो अंकल कहते हैं, फिर ऐसे क्यों रिएक्ट कर रहे हो? वांग जी कहता है, क्योंकि अंकल आपने। तभी अंकल एक स्माइल करते हैं और कहते हैं, क्यों तुम लोगों को क्या लगता है कि मैं कोई मॉन्स्टर हूँ? तभी सभी लोग हंसने लगते हैं। सब लोग बहुत अच्छे से टाइम स्पेंड करते हैं। सभी अपना ब्रेकफास्ट फिनिश करते हैं, चैन और लर्न ऑफिस चले जाते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट पार्ट हम कल देखेंगे। स्टोरी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। Bye bye, take care.